दोस्तो आप सभी का only top study में स्वागत है आज इस वीडियो में हम देखने वाले top 35 परमुक विज्ञानिकों से सम्मन्दित question आंसर जो कि काफे important होंगे exam के point of view से ये सभी question दोस्तो बार-बार परिक्साओं में पूछे जाते हैं तो आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे हैं आप इस वीडियो को पूरा end तक देखेगा और इन 35 कोशन में से आप लोग कितने सही कर पाते हैं अपना score नीचे comment box में जरूब होतेगा ये सभी प्रिक्साओं के लिए दोस्तों चाहिए SSC, Railway, Police, Lake Pal, Beard सभी exam के लिए अगर आप नए है चैनल पर तो चैनल को अभी subscribe करिए, bell icon को on रखे ताकि जैसे वीडियो अप्लोड हो आपकी सुबह 5 बजे वाली दोपर में 2 बजे वाली और रात में 9 बजे वाली वीडियो तो आपके पास एकदम से notification पहुँच जाए और आप इस वीडियो को तभी देख ले ठीक है कोई भी वीडियो मिसना हो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में share भी जरू करेगा दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को और हाँ अगर आपको किसी भी कोशन का आंसर आता होगा तो comment box भी बताएगा क्योंकि मैं आपको हर एक कोशन में 5-6 सेकिंड देने वाला हूँ तो पहला कोशन है रेडियो एक्टिविटी की कोश किस ने किये थी पहला कोशन आपके स्किन पर है दोस्तों इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा हैंडरी बैकुरल यानि की राइट आंसर डी हो जाएगा पहले कोशन का तो यह आपको याद दखना है दूसरा कोशन है एंटिसेप्टिक सरजरी का सुत्रपाथ किस ने किया था मेरे प्यारे दोस्तों दूसरे कोशन का राइट आंसर हो जाएगा जोसेफ लिस्टर यानि की राइट आंसर इस ऐप्षन सी तो ये आपको याद अखना है तीसरा कोशन है 1948 में गटित परमानों उर्जा आयोग के अध्यक्स कौन थे दोस्तों तीसरे कोशन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर क्या आप लोगों ने अगर यहाँ पर C आंसर लगा रहे हैं होमे जागीर बाबा यानि कि बिल्कुल सही उत्तर क्या है ठीक है 1948 में गटित परमानों उर्जा आयोग के अध्यक्स कौन थे होमे जागीर बाबा यानि की राइट आंसर इस उप्शन सी कोशन नमबर 4 कह रहा है दोस्तों E equal to MC का स्कुएर का परतिपादन किस ने किया था तो तो कोशन नमबर 4 का राइट आंसर हो जाएगा Albert Einstein यानि की राइट आंसर इस उप्शन ने तो कोशन नमबर 4 का राइट आंसर A हो जाएगा पाँचवा कोशन है सामपेक्सता का सिध्धान्त दिया था पाँचवा कोशन बिल्कुल सही आंसर क्या है और पाँचवा कोशन का जो सही उत्तर होगा वह आपका Einstein यानि की A राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो कोशन नमबर 6 है भारतिय अंतरिक्स अनुसंदान संस्थान यानि की इस रो कहां इस्तित है तो छटे कोशन का दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही बैंगलोर में है यानि की A राइट आंसर हो जाएगा साथवा कोशन है चंदर सेखर बेंटेक रमन को नोबल पुरुसकार कब मिला था तो साथवे कोशन का दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर किया है आप लोगों ने अगर यहाँ पर ओप्शन B आ रहा है 1930 तो यह आप लोग को याद रखना है आठवा कोशन है दोस्तो परमानों के नाभिक की कोच किस ने की थी और हाँ दोस्तो अगर आप लोगों ने पुरानी वीडियोज नहीं देखी है जो अभी तक अपलोड हो चुकी है तो मैंने हर एक प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में दे दिया है वहाँ से जाके आपको सारी वीडियोज देख सकते हैं जो अभी तक अपलोड हो चुकी है ठीक है तो यहाँ पर आठवे कोशन का राइट आंसर आप लोगों ने कमेंट बोक्स में बता दिया होगा आठवे का राइट आंसर हो जाएगा रदर फोर्ड यानिकि ए राइट आंसर होने वाला है नौवा कोशन है सूर्य की दिर्वेमान की 1.4 गुने दिर्वेमान को कहा जाता है दोस्तों नौवे कोशन का राइट आंसर हो जाएगा कोशन नमबर 9 का राइट आंसर हो जाएगा चंदर सेखर सीमा यानि की राइट आंसर इस भी तो ये आप लोग को याद अखना है दोस्तो दसवा कोशन है कैसको ग्राफ नामक यंत्र की खोज किस ने की थी दसवा कोशन दोस्तो कैसको ग्राफ नामक यंत्र की खोज किस ने की थी तो दसवे कोशन का रेट आंसर हो जाएगा जगदीश चंदर बोस ने यानि कि A आपका right answer हो जाएगा दोस्तो 11 question है The history of Hindu science किसकी अनुपम कृती है बिलकुर दोस्तो 11 question का right answer हो जाएगा मेगनाद सहा की यानि की right answer आपका D हो जाएगा 12 question दोस्तो क्या कहता है कि चेचक के टीके की खोज किस ने की थी यहाँ पे थोड़ा सा misprint हो रहा है ठीक है न? तो इसका जो right answer होगा दोस्तो चलिए comment box में बता दीजे क्योंकि चेचक के टीके की खोज किस ने की थी है मैं कहीं बार बता चुका हूँ और easy question है यह आपके लिए छोड़ देता हूँ comment box में सभी का answer आना चाहिए ठीक है? बहुत easy है यहाँ पे answer C है थोड़ा सा दिख वी रहा होगा तो आप लोग इसका answer लगा सकते है और इस वीडियो के comment box में मैं इसका answer पिन कर दूँगा क्योंकि अगर आप इसका answer करोगे तो ज़्यादा better रहेगा ठीक है? तेरवा question किसने बताया परत्वी अपने अक्स बर्ग घूमती हुई सूरे की परिकर्मा करती है दोस्तो 13th का right answer हो जाएगा आरिया भट ठीक है यह बताया था आरिया भट ने तो right answer आपका A हो जाएगा की खोज किसने की थी? question number 14 देखें neutron की खोज किसने की थी? तो question number 14 का right answer हो जाएगा gems chadwick यानि की A right answer हो जाएगा पंदरवा question है परमानू के सिधान्त का परती पादन किस ने किया था? परमानू के सिधान्त का परती पादन किस ने किया था? जॉन डाल्टन ने आने की right answer दोस्तो आपका B हो जाएगा दोस्तो question number 16 है the origin of species किन की रचना है? तो right answer दोस्तो हो जाएगा charles darwin यानि की right answer आपका A हो जाएगा question number 16 का 17th question है राष्टे विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? देखे राष्टे विज्ञान दिवस मनाया जाता है दोस्तो 28 फरवरी को ठीक है? तो right answer आपका D हो जाएगा 18th question है hydrogen को तत्व के रूप में खोज किसने की? 18 question का right answer हो जाएगा हेंडरी कवेंडिशन यानि की right answer आपका C हो जाएगा 18th का question number 19 है रक्त परिवेन की खोज किसने की थी? तो रक्त परिवेन की खोज दोस्तो किसने की थी? विलियम हार्वे ने यानि की right answer जाप्शन है दोस्तो बीसवा question है एक्स रे की खोज किसने की थी? तो WC, रेनेटिजन यानि की right answer बी हो जाएगा दोस्तो बीसवे का 21 question है गती के जड़त नियम को किसने परतिपादेद किया? 21 बीसवे का right answer हो जाएगा गैलिलियो यानि की B right answer होगा 22 question है गती के नियम किसने दिया था? तो right answer दोस्तो नियूटन हो जाएगा गती के नियम किसने दिया था? नियूटन है 23 question है आपका भारत का birds man किने कहा जाता है? तो right answer हो जाएगा डॉक्टर सलीम अली को यानि की C right answer होगा 24 बीसवे कोशन है अनुवांसिक की code की कोज किसने की? दोस्तो 24 बीसवे कोशन का right answer हो जाएगा अर्गोविंद खुराना ने यानि की D right answer हो जाएगा दोस्तो टेलिस्कोप का निर्मान किसने किया था? तो 25 बीसवे कोशन का right answer हो जाएगा गैलिलियो ने यानि की right answer is D 26 बीसवे कोशन है लाइसोसोम की कोज किसने की? 26 बीसवे कोशन right answer हो जाएगा C D डुबे यानि की right answer आपका हो जाएगा B right answer 27 बीसवे है प्राकरतिक चैन का सिधान किसने दिया था? तो 27 बीसवे कोशन का right answer हो जाएगा डार्विन यानि की A right answer हो जाएगा 28 बीसवे कोशन है लाइकेन की कोज किस विज्ञानिक ने की थी? 28 बीसवे कोशन का right answer हो जाएगा तो लासने यानि की right answer D हो जाएगा 29 वा कोशन है सब पर्थम जिवानूं का पता किसने लगाया था तो इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा लियोवेन हॉक यानि की राइट आंसर हो जाएगा भी 30 वा कोशन है पैंसिलीन की खोज किसने की थी तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो एलेक्सजेंडर फ्लेमिंग ने यानि की राइट आंसर इस ओप्शन है 31 वा कोशन है कोशी का सब पर्योग सब पर्थम किसने किया था तो 31 वे कोशन का राइट आंसर हो जाएगा रोबर्ट हुक ने यानि की A राइट आंसर होगा 32 वा कोश्चन है इंसुलन की खोज किसने की थी तो राइट आंसर होजगा बेंटिंग एवं बेस्ट ने यानि की राइट आंसर इस भी गामा किरन की खोज किसने की 33 वे कोश्चन का राइट आंसर होजगा पॉल विलाड ने यानि की राइट आंसर इस डी दोस्तो आपका 34 कोश्चन क्या कह रहा है रेबीज के टिक्के की खोज किसने की थी तो लुइस पास्चर इस कोश्चन का राइट आंसर हो जएगा 35 वाइट कोश्चन है प्राकरतिक वरण का नियम किसके दोरा पर्तिपादित किया गया तो इस कोश्चन का राइट आंसर दोस्तो 35 वे का हो जएगा तो 35 कोश्चन मेंसे आप लोगोंने कितने सई के हैं सबसे पहले तो यही बता दीजिए अभी तक कि जितने वीडियो अप्लोड हो चुकी है अगर आपने लोगों ने वो देखनी है तो नीचे कमेंट बोक्स में आपको वीडियो मिल जाएगी वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं ठीक है और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बैल आइकन को ओन रखेगा बाकि ये सारे टाइमिंग है वीडियो पसंद आई उदो लाइक और सेर कर देना मिलते नेक्स किलास में बाई बाई एवरिवार